अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज का जो मेरा video है वो अंडर 500 beauty हॉल से रिलेटेड है। इसमें मैंने कुछ makeup के, कुछ स्किन केयर के और प्रोडक्ट मंगाई हूँ, तो इसका मैं मिनी रिव्यू दूंगी कि मुझे कैसा लगा और हमें एक बजट फ्रेंडली भी है ये आज का जो video है, क्योंकि अक्सर हम लोग जो होते हैं वो अंडर 500 अच्छे makeup नहीं ढूंढ पाते या अच्छा ब्रांड नहीं ढूंढ पाते, बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो ये video इसी के लिए स्पेशल है। तो बिना किसी देरी के हम लोग आज का video स्टार्ट करते हैं, तो आप लोग ये पूरा video ज़रूर देखिएगा। पहले हम ये देखते हैं कि इस बॉक्स में क्या-क्या है। आ, इसमें काफ़ी चीज़ें हैं, आ, सब अलग-अलग आई थी, बट मैंने एक जगह रखी हूँ, स्टार्ट की थी। तो सबसे पहले ये मैंने वाइट टोन क्रीम मंगाई थी, ये अभी लॉन्च हुई है, मुझे ये ट्राई करना था, मैंने अभी तक ट्राई नहीं की थी। बट मुझे पिक में ये जो थोड़ी छोटी लग रही थी, बट ये शुक्र है काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हैं। और आ, इसका जो प्राइस है कुछ 140 के अराउंड है, 140 के अराउंड है। मुझे ये बहुत अच्छा लगा था। मेरे आ, मैंने इसको अभी तक ट्राई नहीं की हूँ, बट मे बी ये फेयर लवली की तरह या ऐसी कुछ होगी। आ, ये देख, इसका जो है ये लाइटिश पिंक में है, देखिए एकदम थोड़े से ही अच्छे से स्प्रेड हो जा रहा है। तो मुझे जैसे हम लोग को नॉर्मल कहीं जाना हो तो हम ये अप्लाई कर सकते हैं। और मुझे ये ट्राई करना था, इसका जो पाउडर है, फेस पाउडर, वो मुझे काफ़ी पसंद है, तो मैंने सोचा ये भी शायद अच्छा ही प्रोडक्ट होगा। और ये जो क्रीम की खुशबू भी है काफ़ी अच्छी है, जैसे पाउडर की स्मेल है उसी तरह की है, तो मुझे ये बहुत अच्छी लगी। बहुत ज़्यादा स्मूथ है, एकदम सॉफ्ट है, बहुत अच्छा है। तो मैंने अभी अभी ट्राई करना है मुझे इसको कैसा रहेगा, बट मुझे ये पैकेजिंग के हिसाब से, साइज़ के हिसाब से ये काफ़ी अच्छी लगी। ये है मेरा सेकंड प्रोडक्ट। ये ऑलरेडी मैं यूज़ कर चुकी हूँ और मैंने प्रीवियस टाइम पे भी मंगाई थी। ये मुझे काफ़ी पसंद है। ये मैं अपनी सिस्टर के लिए ऑर्डर की हूँ। उसने मुझसे पूछी थी कौन सा सबसे अच्छा कॉम्पैक्ट है, तो ये प्राइस के हिसाब से और रेंज के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। हम लोग को इसमें टू एस पी एफ भी मिल जाता है, ट्वेंटी एट के ट्वेंटी एट के आसपास ऑयल कंट्रोल है, और जो शेड है ये one twenty eight warm nude है। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। आ, कह सकती हूँ कि ये मेरी थर्ड है, पर ये मेरी सिस्टर को जाएगा, बट मुझे बहुत पसंद है ये। ये कुछ इस तरह से है, पैकेजिंग भी काफ़ी अच्छी है। अगर ये देखिए शेड ही आता है, इसकी वजह से मैंने ये शेड ली थी। ये देखिए कितना, ये भी एकदम सॉफ्ट है और स्मूथ है, थोड़े से भी जल्दी से कवर हो जाता है, इसलिए मुझे पसंद है। ऑयल भी कंट्रोल करता है ये, फेस पे इतना ऑयल ही नहीं लगता है, और रेंज के हिसाब से तो ये काफ़ी अच्छा है। अगर आप बजट में देखना चाहते हैं तो ये 200 के अंडर हमें आराम से ये मिल जाता है। मुझे ये कुछ 154 के अराउंड मिला था।
रियल प्राइस की बात करें तो इसका जो रियल प्राइस है 225 है, बट ये 174 या 156 के अराउंड हमें आराम से मिल जाता है। इसमें हमेशा अलग अलग डिस्काउंट चलते रहते हैं, तो आप लोग ज़रूर चेक कीजिएगा। अंडर 500 makeup में ये बहुत अच्छा है, बहुत है और बहुत ज़्यादा अच्छा चलता भी है। मेरा जो फर्स्ट है वो भी अभी तक चल ही रहा है, बट मेरा वो फिनिश होने से पहले ही मैंने सेकंड परचेस कर ली। मुझे ये काफ़ी पसंद आया था। मेरा थर्ड प्रोडक्ट है ये प्राइमर है। आ, ये एन वाई बी का प्राइमर है, बट मैं थोड़ा डिसअपॉइंट हूँ। मुझे लगा था इसका साइज़ थोड़ा अच्छा खासा बड़ा होगा, बट ये काफ़ी छोटा सा आया है। आ, मैंने अभी तक इसको यूज़ नहीं की हूँ, बट मेरी सिस्टर ने मुझे बताया था ये भी काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। ऑयल हमारा जो स्किन होता है वो अच्छा होता है और जो बिगनर है तो उसके लिए काफ़ी अच्छा है। जो इसका रियल प्राइस है टू फोर्टी है, बट अमेज़ोन पे हमें टू थर्टी या टू ट्वेंटी के अराउंड मिल जाता है। इसमें इतने ज़्यादा ऑफर नहीं होते, बट अंडर फाइव हंड्रेड बहुत ही अच्छा है ये। ये देखिए, ये एकदम लाइट वाटरी शेड कलर का है और ये भी द स्मूथ है, अच्छे से कंट्रोल हो, अच्छे से स्प्रेड हो जा रहा है। मतलब हम हम थोड़ा भी यूज़ करेंगे तो ये अच्छे से पूरा कवर कर सकता है। तो ये भी मुझे मेरी मेरी सिस्टर ने रिकमेंड की थी, पर मुझे ये अच्छा लगा प्रोडक्ट और उसने उसके हिसाब से ये ऑयल कंट्रोल भी करता है, makeup को हमारे अच्छे से सेट हो जाता है, हमारा स्किन को एकदम स्मूथ कर देता है। तो इसकी वजह से ये बहुत ही अच्छा है। जो पोर्स है हमारे वो बंद कर देता है, हमारे चेहरे को हाइड्रेट करता है। मैंने तो यूज़ नहीं किया, बट मेरी सिस्टर के हिसाब से मैं आपको ये सारी प्रोडक्ट के बारे में बता रही हूँ, इसलिए मुझे अच्छा लगा, मैंने परचेस की और ये रेंज के हिसाब से भी बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। प्रोडक्ट है वो इनसाइट की मैट लिपस्टिक है। ये कुछ एटी रुपीज़ के अराउंड है और जो ये शेड है मैरी बेरी है जो एट ट्वेंटी फाइव है। तो ये मेरी, मैंने इसकी ऑलरेडी एक लिपस्टिक परचेस की थी, वो भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। ये देखिए शेड इसका बहुत ही ज़्यादा है, पिगमेंटेशन इतनी अच्छी कि हम थोड़ा सा ही अप्लाई करेंगे तो ये अच्छे से कवर हो जा रहा है। मुझे बहुत अच्छा लगा। और कोई हम डार्क डार्क ड्रेस पहने तो उस पर लिपस्टिक काफ़ी अच्छी जाएगी। तो ये लिपस्टिक मुझे बहुत अच्छी लगी। ये फुल साइज आप देख सकते हैं, ऐसा है पूरा इसका। ये मेरी बहन ने ऑलरेडी एक बार यूज़ कर चुकी है, उसको ये बहुत पसंद है। रेंज के हिसाब से हंड्रेड अंडर हंड्रेड में ये बहुत अच्छा अच्छा है, हमें आराम से यूज़ कर सकते हैं हम लोग। बजट फ्रेंडली है, पैकेजिंग भी इसकी काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हो कितना अच्छा है ये। तो प्लीज़ आप लोग अगर बजट में कुछ देख रहे हो, ये मैट है बट मुझे ये थोड़ी सी हल्की सी ग्लॉसी लग रही है, और अगर आप अपने बजट में कुछ देख रहे हैं तो आप इसे ज़रूर परचेस कर सकते हो और बहुत ही अच्छा है, रेंज में भी बहुत अच्छा है, शेड भी इसके बहुत सारे अवेलेबल होते हैं और इसमें अमेजोन आपको अच्छे अच्छे ऑफर भी देता है, तो आप लोग ये ज़रूर चेक कीजिएगा।
उसके बाद ये मेरा प्लम का नेचुरल स्टूडियो काजल है। मैंने, मैं ये फर्स्ट टाइम यूज़ करने जा रही हूँ। मैंने अभी तक सिर्फ इसकी तारीफ़ ही सुनी हूँ। ये हंड्रेड परसेंट वेगन है और वाटर प्रूफ है, ट्वेंटी फोर आवर्स रहता है। मैंने ऐसा बहुत कुछ तारीफ़ सुनी हूँ। मुझे काजल का बहुत शौक है, मैं बिना काजल के कहीं जा ही नहीं सकती। इसकी वजह से मैंने सोचा कि क्यों ना ये ट्राई किया जाए। इसकी पैकेजिंग इस इस तरह से कुछ है। हम लोग को इसमें 150 वर्थ का एक शॉर्पनर भी फ्री मिलता है, जो ऐसे काजलों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जस्ट अ मिनट में इसको ओपन कर लूँ पहले। ये इस तरह से आता है। काफ़ी अच्छी पैकेजिंग है इसकी। आ, ये देखिए प्लम का काजल, ये कुछ 495 का है, बट मुझे ये अराउंड 420 मिल चुका था 500 में। ये थोड़ा काजल कॉस्टली है बट बहुत अच्छा है। इसके मैंने बहुत सारे रिव्यू देखी हूँ, बहुत अच्छे हैं। तो हम लोग को काजल तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता ही है, इसकी वजह से मैंने ये परचेस की हूँ। ये देखिए इसकी पैकेजिंग कुछ इस तरह से है। आ, ये इसका साइज़ है, आप देख सकते हो, आपको साइज़ समझ में आ रहा होगा। इससे पूरा प्लम उसका जो लिखा हुआ है वो है। आ, और ये देखिए ये इस तरह से है, काफ़ी स्मूथ है, काफ़ी अच्छा है, मुझे बहुत अच्छा लगा। अगर हम लोग इसको वन टाइम अप्लाई करें तो भी इसका शेड अच्छा है, बहुत ही स्मूथ है और हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। तो मैं ये अपनी बेटी पे भी यूज़ कर सकती हूँ, तो मैंने इसलिए इसको ऑर्डर किया था। मैंने इसकी बहुत तारीफ़ सुनी हूँ, मुझे बस इसको ट्राई करना था एक बार, तो मैंने सोचा इस बार मैं एक स्पेशल वीडियो बना रही हूँ makeup अंडर फाइव हंड्रेड, तो मैंने सोचा इसको एक बार ट्राई किया जाए, बहुत अच्छा है। और भी बहुत सारे अच्छे अच्छे काजल है अवेलेबल अमेजोन पे, बट ये ट्वेंटी आवर्स रहता है, स्प्रेड नहीं होता है और ये काजल की क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगी, इसलिए मैंने ये ऑर्डर करी हूँ। इसके साथ हमें ये शॉर्पनर मिलता है, ये अच्छा खासा कवर है इसका। ये देखिए इस तरह से है कि अगर इस पे लग भी जाए ये काजल, अगर इस पे काजल का वो रख भी जाए तो हमें दूसरे makeup पे कुछ नुकसान नहीं होगा, हम इसे यूज करने के बाद ऐसे बंद कर सकते हैं। तो ये काफी अच्छा है। इस पे बी गुड लिखा हुआ है, इसकी पैकेजिंग भी काफी अच्छी है, बट हमें ये देखिए इजी टू ओपन है, यूज इजी से हो जाता है। तो आप लोग को मैं रिकमेंड करूंगी कि अगर आप अच्छा काजल फाइंड आउट कर रहे हो अंडर 500 तो ये आप लोग ज़रूर ट्राई कर सकते हो, ये काफ़ी अच्छा काजल है। जो मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो फिटमी का, फिटमी का फाउंडेशन है। ये भी नॉर्मल टू ऑयली स्किन के लिए है। इसमें भी S P F twenty two available है।
ये जो शेड है 220 लिखा हुआ है विथ क्ले है। तो मुझे बहुत ही मतलब मेरा ये सेकंड टाइम का है जो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। मुझे इतना makeup का मुझे सिर्फ बेसिक ही आता है, तो नॉर्मल जो रहता है कम रेंज में रहता है, मैं वही ट्राई करना ज़्यादा पसंद करती हूँ। जो इसका रियल प्राइस है 299 है, पर मुझे शायद ये 240 या 250 के अराउंड मिल गया था। तो अंडर 500 या अंडर 300 ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है, वर्थ है इसको यूज़ करने के लिए। मुझे बहुत पसंद आया। ये जो फिनिशिंग, जो मैट फिनिशिंग चेहरे पे देता है, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। मैं आप लोगों को एक बार इसको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये यूज़ करने पे ही काफ़ी अच्छा मैट है। ये देखिए, पहले तो हल्का सा ग्लॉसी लगा, पर कितना अच्छे से ये स्किन पे एडजस्ट हो गया और वन आवर के बाद या टू आवर्स के बाद हमारी स्किन पे ये पूरा एडजस्ट हो जाता है, नेचुरल लगता है। तो इसके भी मैंने अमेज़न, मैंने इसके भी बहुत अच्छे अच्छे रिव्यू पढ़ी थी अमेज़न पे, तो मैंने ये परचेस करी। मुझे कोई भी प्रोडक्ट बाय करना होता है पहले मैं उसके रिव्यू पढ़ती हूँ, अगर लोगों को पसंद आ रहा है, लोगों ने इसकी तारीफ की है, तो मैं ये ज़रूर कर, फिर मैं ट्राई करती हूँ। तो इसी तरह से भी है। तो मैंने, मेरा ये सेकंड टाइम है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बस ये है कि इसकी पैकेजिंग थोड़ी छोटी है, बट हम लोग थोड़ा भी इसको इस्तेमाल करें तो अच्छे से ये स्प्रेड हो जाता है। लिटिल में पूरा हमारा फेस को ये अच्छे से कवर कर सकता है। तो आप मेबलिन का ये फिट मी का फाउंडेशन और साथ साथ में इसका कॉम्पैक्ट ट्राई कर सकते हो। बहुत ही अच्छा ऑफर है इस पे, या हम कह सकते हैं बजट फ्रेंडली है, बहुत ही अच्छे अच्छे। पहले इसलिए मुझे ये ज़्यादा पसंद है कि एकदम प्रॉपर मैट फिनिशिंग दे देता है, हमारा जो चेहरा है वो एकदम स्मूथ हो जाता है। मेरा अगेन ये मेबलिन से ही है, ये काज, ये लाइनर है, ये कुछ है फोर ट्वेंटी के अराउंड, बट हम मुझे ये 250 के अराउंड मिल गया था, 255 के अराउंड। तो ये भी मुझे बहुत अच्छा लगा था। ये देखिए, इसकी तो हम लोगों ने बहुत तारीफ सुने हैं, बहुत ऐड आ चुके हैं, काफ़ी पुराना ब्रांड भी है, काफ़ी अच्छा है, तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसे ट्राई किया जाए। शायद ये वाटर प्रूफ भी है, मुझे उसका इतना नॉलेज नहीं है कि ये वाटर प्रूफ है कि नहीं, बट होगा ही, इतने अच्छे रेंज है इसका। तो आ, कुछ इस पे लिखा नहीं है वाटर प्रूफ, बट मुझे ये काफ़ी पसंद आया था। ये देखिए, इतने जल्दी ये सूख भी गया और आ, इतना अच्छा हो रहा है। और अगर मैं ये काजल भी आपको दिखाऊं तो देखिए ये फैल नहीं रहा है, इतना ज़्यादा मैं इसको रब कर रही हूँ तो भी ये फैल नहीं रहा है। देखिए कितना अच्छी क्वालिटी है दोनों की। अब जाके ये थोड़ा सा फैला क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा ही जोर लगा दिया और अभी इतने अच्छे से ये सूखा भी नहीं था, बट ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, बहुत ही अच्छा है रेंज के हिसाब से है। तो ये 420 का, बट हमें अच्छे डिस्काउंट में मिल जाता है। और अगर आप लाइनर ढूंढ रहे हो अच्छा सा, तो आप मेबलिन का लाइनर ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
बाद जो मेरा प्रोडक्ट है वो मेबलिन से ही है अगेन। इसकी लिपस्टिक है, मुझे मेबलिन बजट फ्रेंडली की अगर बात करूँ makeup की तो मुझे मेबलिन पे ही ट्रस्ट होता है। और भी बहुत सारे ब्रांड है अच्छे अच्छे, बट ये थोड़ा रेंज में भी अच्छा होता है और इसकी क्वालिटी भी अच्छी होती है। तो इसकी मैंने लिपस्टिक ऑर्डर की थी। ये जो शेड है डेयर टू बी रेड है और शेड नंबर 647 है। ये पूरा रेड है, मेरे पास रेड कलर की लिपस्टिक नहीं थी, इसकी वजह से मैंने ये परचेस की हुई है। देखिए तो इस तरह से है। मैं इसको स्वेच करके भी दिखाती हूँ आप लोगों को कि कैसा है। ये देखिए, ये थोड़ा ग्लॉसी लिपस्टिक है पर पूरी रेड है अच्छी खासी। तो मुझे ऐसा ही शेड कुछ चाहिए था, सीजन भी है तो उसमें हम लोगों को रेड लिपस्टिक चाहिए ही होता है, इसकी वजह से मैंने ये परचेस की। मैंने ऑलरेडी इसका एक और शेड परचेस की हूँ, मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में भी दिखा चुकी हूँ, तो वो भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। आ, मैं इस तो इसको ये भी मुझे काफ़ी पसंद, वो शायद शेड पिंक टाइप का था और मैंने अभी अपने लिए रेड लिपस्टिक की हूँ। मुझे इसकी पैकेजिंग बहुत ज़्यादा पसंद है, इतना अच्छा लगता है कि makeup कलेक्शन में हमारा ये बहुत अच्छा लुक देती है, इसकी वजह से मुझे इसकी पैकेजिंग बहुत पसंद है।
लास्ट प्रोडक्ट है वो स्किन केयर से रिलेटेड है।
मैं अपने लिए ये शीट ऑर्डर की हूँ, ये मेड इन कोरिया है, स्किन केयर से रिलेटेड है सारा। इसका जो रियल एमआरपी है 594 है, बट ये मुझे 299 में मिल गई थी और इसमें सिक्स, सिक्स शीट अवेलेबल है। ये देखिए आप, जो पहला है इसमें how to use पूरा डायरेक्शन बताया है, कितना मिनट हमें रखना है, सब कुछ इसमें दिया हुआ है, हमें इतना टेंशन की बात नहीं। तो पहला अगर हम लोग बात करें कौन कौन सा है, तो बेरी है इसमें, एलोवेरा है, ककुम्बर है, हर्ब्स का है, लेमन है और लास्ट वन is papaya. तो यहाँ पे सिक्स अच्छे अलग अलग दिया है, वैरायटी है, सारी चीजें इसमें लिखी हुई है, हमें कैसे यूज करना है। ये प्रोडक्ट मुझे काफी अच्छा लगा था क्योंकि आजकल हम लोग को मास्क वास्क लगाने का इतना टाइम नहीं होता है और इस ये मैं फर्स्ट टाइम ट्राई करने जा रही हूँ। इस तरह की शीट्स के बारे में मैंने काफी तारीफ सुनी हूँ और अभी घर पे मेरे थोड़े बहुत फंक्शन भी आने वाले हैं, इसकी वजह से मैंने ये परचेस की हूँ। थोड़ी स्किन हमारी जो विंटर में थोड़ी डिहाइड्रेट हो जाती है या ड्राई टाइप की होती है, तो हम लोग वीक में वन टाइम अगर इसको यूज भी करेंगे तो ये काफी अच्छा चलेगा और, और रेंज भी इसका काफी अच्छा है, हम रेंज के हिसाब से ये ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये अंडर 500 स्किन के हिसाब से भी ये काफी अच्छा है। इसको मैंने makeup में इसलिए रखा रखी हूँ कि बिफोर makeup हमें इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर हम makeup ऐसी कर ले तो हमारी स्किन थोड़ी थोड़ी ड्राई लगती है, तो इसको बिफोर makeup अगर हम यूज़ करेंगे तो ये पूरे जो इसका सीरम है हमारे चेहरे पे अच्छे से हाइड्रेट हो जाएगा, तो हमारी स्किन के लिए ये काफ़ी अच्छा होगा। आ, ये बहुत विमेन एंड मैन दोनों के लिए सूटेबल है। ऐसा नहीं किसी भी से लड़कियां यूज़ कर सकती है, आराम से इसे लड़के भी यूज़ कर सकते हैं। और एक शीट की अगर हम लोग बात करें तो ये नाइन नाइन्टी नाइन की आती है और ये टोटल छः शीट है जो मुझे टू नाइन्टी नाइन के अराउंड पड़ी है। तो फिफ्टी रुपीज़ की वन शीट पड़ी, तो एकदम ये भी हमारे जो है बजट फ्रेंडली है, काफ़ी अच्छी है। तो आप लोग ये सारी चीज़ें एक बार परचेज कर सकते हो।
तो ये थे मेरे सारे प्रोडक्ट जो स्किन केयर और makeup से रिलेटेड थे और अंडर 500 थे। तो ये आप सारी चीज़ें अंडर 500 ही प्रोडक्ट है। इस सारे प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग ज़रूर चेक कीजिएगा। ये बजट फ्रेंडली भी है और ब्रांड भी इसके काफ़ी अच्छे अच्छे हैं, तो आप लोग देख सकते हो। आई होप आपको मेरा आज का वीडियो हेल्पफुल लगा होगा और अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.